नमस्कार मित्रों, अब हम सूर्य भगवान को जल अर्पित करने की वीडियो आपके साथ शेयर कर रहे हैं। देखिए, जहाँ पर हमें जल चढ़ाना है भगवान जी को, वहाँ पर छोटा सा सात्विक बना लीजिए, साफ जगह करके। यहाँ मैंने एक पत्थर रखा है ताकि किसी के पाँव ना आए और फिर मैं इसको उठाकर साइड में रख दूँगी। इस तरह से एक सात्विक बना लेना है आपने सुंदर सा, क्योंकि सूर्य भगवान जी की उपासना का दिन Makar Sankranti, इसमें तो सूर्य भगवान की उपासना अवश्य ही करनी चाहिए। जल के लोटे पर भी तिलक लगा लेंगे। अब ये थोड़े से तिल हम जल में भी डाल देंगे और जहाँ पर हमने सात्विक बनाया है वहाँ पर भी रख देंगे। उसके बाद थोड़े अक्षत हम दोनों जगह चढ़ा देंगे। उसके बाद फूल, लाल और पीले फूल ज़रूर चढ़ाएं भगवान जी को, और थोड़े से फूल दोनों जगह हम चढ़ा देंगे। और थोड़ा सा हम एक दीपक इसके ऊपर रख देंगे, ताकि ये मैं पत्थर इसीलिए लिया है ताकि मैं बाद में इसको साइड में रख दूंगी, कभी किसी के पाँव वगैरह ना लगें। इसीलिए आप कहीं पर भी, अगर आप छत के मंडेरे पर बनाना चाहें वहाँ पर भी बना लें, लेकिन हमारे मंडेरे पर जगह नहीं थी इसीलिए मैंने नीचे बनाया है और इसको अब मैं साइड में बाद में रख दूंगी।
ये जो जोत है हम सूर्य भगवान को एक बार जोत दिखा देंगे।
तो उसके बाद ये देखिए मैंने एक नीचे गमला रख लिया है ताकि जब हम जल चढ़ाएं तो गमले में ही गिरे। उसके बाद थोड़ा सा दीपक हम सूर्य भगवान को भी यहाँ पर दिखा देंगे और उसके बाद सूर्य भगवान को जल चढ़ा देंगे ताकि ये सारा जल हमारा गमले के अंदर चला जाए। फ्रेंड्स, इस प्रकार भगवान सूर्य को हमने जल अर्पित कर दिया है, जोत दीप धूप दिखा दी है। और उसके बाद एक बार हम थोड़ा सा भोग भी भगवान जी को अर्पित कर देंगे, गुड़ और तिल का। बादलों की वजह से आज सूर्य भगवान नहीं निकले हैं, लेकिन मैंने जल चढ़ा दिया है जहाँ पर भगवान जी हर रोज़ निकलते हैं। तो मित्रों, ये सारा जल देखिए गमले में चला गया है। अब हम चाहें तो तीन परिक्रमा ले लीजिए भगवान जी की, तीन परिक्रमा लेनी होती है यहाँ पर। तो Makar Sankranti पर सुबह नहा धोकर जल्दी उठकर सूर्य भगवान को अर्घ जरूर दें, तिल गुड़ डाल के। इस विधि से आप सूर्य भगवान को अर्घ दे सकते हैं। मित्रों, अगर आपको आज की यह हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक एंड कमेंट भी करें। कमेंट बॉक्स में जय सूर्य भगवान अवश्य लिखें।